Yeah. So students, we are going to first revise the part that we did last time, that we covered last time. हमने क्या-क्या रिएक्शंस कवर किए थे उनको पहले अपन रिवाइज कर लेते हैं क्विकली। मैंने आपको ये शॉर्टकट दिया था, आपको याद होगा, हमारी जो कहानी थी, जो हमने स्टोरी लिखी थी अलका और अलकेश वाली, उसमें ये था कि भाई वो लोग, अ, अ, क्या बोलते हैं, अल्कोहल वाला सब उनका प्रॉब्लम हुआ, कॉफ़ी पीनी चालू की, कॉफ़ी बस बकवास एट सीसीडी। उसमें हमने देखा था क्लोरोबेंजीन, मैंने आपको टेक्स्ट बुक में मार्क भी कराया था, जिसका नाम था डाउ प्रोसेस, क्लोरोबेंजीन से फिनॉल बनाने का प्रोसेस। उसके बाद there was benzene sulphonic acid, another chlorobenzene जो मैंने आपको नहीं करा because text book में नहीं है। Then cumene commercial method was very important, and last was diazonium salt जो हम लोग अमाइंस चैप्टर में करने वाले हैं, ये मैंने आप लोगों को बताया। Jonathan, you will tell me what is the other name for phenol. मैंने ये कल, अ, लास्ट टाइम बताया था, फिनॉल का दूसरा नाम क्या है Jonathan? Phenols are also known as what? Are you there online? At least say yes, no, I don't know something. क्या बोलते हैं उसको? ये देख क्या लिखा है। लास्ट टाइम याद है कार्बोक्सिलिक बोला था, डांट खाया था, याद आया? कार्बोलिक, हाँ, Phenols are also called carbolic acids. ठीक है, ये सभी बच्चों को ध्यान में रखना है। Om, are you there online? <clears throat> हाँ, फिनॉल का दूसरा नाम कार्बोलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक नहीं। Phenols की प्रॉपर्टीज हमने देखी थी, कॉफी मेकर मैंने बताया था, सीसीडी में कॉफी बकवास थी तो अपना कॉफी मेकर लेके आए, उससे क्या पता चला सी और ओ का बॉन्ड स्ट्रांग होता है फिनॉल में। FeCl3 distinguish करने के लिए यूज करते हैं, फिनॉल और अल्कोहल के बीच में डिस्टिंग्विश करना है तो क्या यूज करते हैं? साहिल, ये बताया था ना क्या यूज करते हैं यहाँ पे डिस्टिंग्विशिंग टेस्ट के लिए, FeCl3। ठीक है, ध्रुव, मेटल्स के साथ अगर कुछ रिएक्ट करता है तो वो उसका क्या प्रूव करता है? Acidic character, right. Metal के साथ अल्कोहल का रिएक्शन कौन सा वाला देखा था हमने बेटा? हमने मेटल के साथ अल्कोहल का कौन सा रिएक्शन देखा था पहले? हमने अल्कोहल का विद मेटल कौन सा रिएक्शन देखा था? हमने मेटल्स के साथ पूरे सिलेबस में अभी तक दो ही रिएक्शन कवर किए। कौन सा मेटल?
We have covered only two, we have covered only two metals in the entire this thing. One is sodium, the other is magnesium. कौन सा? क्या बोला आपने? C2H5OH plus nonsense. C2H5OH plus sodium. Any metal क्या? And it does not react with every metal, it reacts with sodium, magnesium. हमने किया है सोडियम वाला, एक ही किया हमने, रोना रिएक्शन, RONA, इतनी बार बताया रोना रिएक्शन, यस। और लास्ट में हमने किए थे दो इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शंस किए थे, कोल्बीस और राइमर टाइमन। कोल्बीस का मैंने बताया था सैलिसिलिक एसिड बनता है, कौन सा? देखो यहाँ पे दोनों बाजू बाजू में एडजेसेंट पोजीशन पे है तो ऑर्थो, फिर से देखना ध्यान से, OH और COH ऑर्थो पोजीशन पे है तो इसको क्या बोलते हैं? Ortho salicylic acid. It is used to make aspirin, ये देखा था लास्ट टाइम। और लास्ट हमने किया था Reimer Tiemann reaction which is used to make, again ये दोनों एडजेसेंट पोजीशन पे तो ऑर्थो और CHO group है तो सैलिसिल एल्डिहाइड, यहाँ तक हमने किया था। उसके बाद हमने पाँच रिएक्शन जो हमने ऑलरेडी किए हुए हमको पता ही है, शाना reaction, sulphonation, halogenation, alkylation, nitration, acylation. Okay, mic बंद करो, सिर्फ बोलना है तब, जब मैं पूछूँ या आपको कोई डाउट पूछना है तब माइक ऑन रखो, कंटिन्यूस मत चालू रखो, बैकग्राउंड में आवाज़ आती है। चलो, सो हमने कर लिए Alcohols, हमने कर लिए Phenols बच्चों। Last part of the chapter that we are going to cover today, we'll finish it off. We'll finish off the chapter with ethers. ठीक है, Ethers, alcohol, phenol, ether हमारे चैप्टर का नाम है। ऑब्वियसली जो लास्ट पार्ट है वो है ether. Now ethers I have already introduced, but I am sure you don't remember completely, so I will revise it. Ethers basically are what? Let's see. So ethers are alkoxy derivatives of hydrocarbons. They are what? Alkoxy derivatives of hydrocarbons, या आप सिंपल वर्ड्स में बोल दो एल्केन्स। ठीक है, एग्जाम्पल कि अगर CH4 था मेरे पास, अगर इसमें से मैं एक हाइड्रोजन निकालूं तो क्या बचा CH3, और उसमें मैं OR यानी कि एल्कोक्सी ग्रुप लगाता हूं, इसको अपन क्या बोलते हैं? एल्कोक्सी ग्रुप बोलते हैं। Everybody will repeat with me, क्या बोलते हैं इसको अपन? Alkoxy group. OR is called alkoxy. Suppose I say OR is alkoxy, तो OCH3 is methoxy, OC2H5 is, Jonathan अकेला बोला, बाकी लोग किधर है? Ethoxy. Then you have OC3H7 will be called as N-propoxy.
राइट। तो ऐसे ही ऑक्सीजन के साथ लगाया हुआ, तो अब एल्काइल ग्रुप प्लस ऑक्सीजन, तो एल्काइल का एल्क और ऑक्सीजन का ओ, ओ एक्स वाई, तो एल्कोक्सी, ऐसा ग्रुप बनता है। ठीक है, जनरल रिप्रेजेंटेशन क्या था इसका बच्चों? तो जनरल रिप्रेजेंटेशन है R O R dash, where R and R dash may or may not be the same. Is this clear? Yes or no? Okay. Now there are types of ethers. Let's say classify, classify करना है अपने को। Ethers are classified. बहुत सिंपल क्लासिफिकेशन, इसको आपको ऐसे कोई लिखने की याद करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, बहुत इजीली याद रह जाएगा। मैंने क्या कहा, R and R dash may or may not be the same, ऐसा कहा ना मैंने। तो ऐसे ही क्लासिफिकेशन में ईथर्स को दो टाइप में डिवाइड कर लेंगे अपन, सिंपल ईथर और मिक्स्ड ईथर। बहुत ही आसान। सिंपल को हम लोग बोलेंगे सिमेट्रिकल। हाँ जी, आपने कुछ सेटिंग चेंज की होगी बेटा। बाकी सबको वीडियो ऑडियो सब आ रहा है? हाँ, रिफ्रेश करो, पेज को रिफ्रेश करो, आ जाएगा। तो सिंपल वाले को हम लोग बोलते हैं सिमेट्रिकल, मिक्स्ड वाले को हम बोलते हैं unsymmetrical. Here R and R dash are the same, common sense है। सिमेट्रिकल बोल दिया मैंने यार, सिमेट्रिकल बोल दिया मतलब R and R dash is the same, and here R and R dash are not the same. तो let's do examples of this. Example करके देखते हैं। तो एग्जाम्पल यहाँ पर हो जाएगा, सपोज मेरे पास ये वाला है C H three O C H three, तो क्या होगा, सिंपल ईथर हो जाएगा। और let's say mixed ether बनाना है तो C H three O C two H five. बात समझ में आ रही है बच्चों, हाँ कि ना? बहुत ईजी है ये, है ना, बहुत ही आसान चीज है। C two H five O C two H five, यहाँ पे मतलब दोनों एल्काइल ग्रुप सेम, और यहाँ पर क्या होगा, दोनों एल्काइल ग्रुप अलग अलग होंगे। जैसे कि ये वाला C six H five डाल, सी सिक्स एच फाइव मतलब बेंजीन रिंग, हाँ, फिनाइल। सी सिक्स एच फाइव मतलब बेंजीन रिंग यानी कि फिनाइल। सपोज ऐसा हो कि दो फिनाइल बनाए हुए, ये भी हो सकता है, और यहाँ पर एक फिनाइल बना दिया और एक, अ, मिथाइल बना दिया। मतलब जब दोनों सेम हो तो सिंपल, सेम ना हो तो मिक्स्ड। कोई बड़ा रॉकेट साइंस तो इसमें नहीं है। <clears throat> बहुत ही सिंपल चीज, ठीक है, उसमें टाइम वेस्ट नहीं करते। अपन आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ों पे। जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो है पहला हमारा name, uh, rather M O Ps, that is the name reactions. तो methods of preparation. Now as I have already said, कि major part of the chapter जो है वो तो अल्कोहल और फिनॉल था। ईथर में गिने चुने सिर्फ दो तीन रिएक्शन आपके मेथड ऑफ प्रिपरेशन में है और दो रिएक्शन मेथड ऑफ प्रिपरेशन में, तीन रिएक्शन, अ, रिएक्शंस में। That's it. Total आज पाँच ही रिएक्शन करने अपने को और अपना चैप्टर वाइंड अप हो जाएगा। ठीक है, तो फटाफट इसको कंप्लीट करते हैं। मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन में नंबर वन, सबसे पहला बहुत ही सिंपल है, it is called continuous etherification process. क्या बोला था? Continuous etherification process. Continuous यानी कि ऑब्वियसली ये हम लोग ऐसा बोल सकते हैं the reaction will go on for a very long time और will go on continuously, yes और नो। इथेरिफिकेशन तो ऑब्वियसली ये नाम हम लोग method of preparation of ether कर रहे हैं तो इथेरिफिकेशन तो होगा ही। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल और लॉजिकल तरीका इसको समझने का, कोई बड़ी बात नहीं है। कंटिन्यूअस इथेरिफिकेशन प्रोसेस में पहले मैं आपको एक जनरल, एक जनरल रिएक्शन इसका लिख के बता दूं, ठीक है ना, जनरल रिएक्शन लिख के बता दूं। जनरल रिएक्शन सिंपल है, वो बोलता है R O H. R O H क्या है गधे बच्चों? आर ओ एच क्या है? तुम लोग क्या मतलब मंद बुद्धि हो क्या, रिटार्डेड हो सबके सब? R O H is what, which what compound is it? R O H. झक मार रहे हो बारहवीं में आके या पिछले पाँच लेक्चर से सो रहे हो? तो फिर क्या बोल रहा है ये? Hydride, hydro, hydrol something. Jonathan, हमने अल्कोहल चैप्टर खत्म कर दिया, आप आर ओ एच नहीं बता पा रहे हो। तुम लोग को सवाल कुछ पूछो तो जवाब बहुत बड़े-बड़े तुम लोग देते हो, जो पूछा उसका सिंपल जवाब नहीं देते हो। R O H is alcohol. What is H two S O four? ये क्या है? H two S O four क्या है? Sulphuric acid. Now this reaction, very very important here, this reaction has to happen at 413 Kelvin. This is the most important thing here. The reaction has to happen at 413 Kelvin.
आगे से याद रखना, मैं जो सवाल पूछूं उसका स्पेसिफिक आंसर देना, ठीक है? हर क्वेश्चन का स्पेसिफिक आंसर है, मैंने पढ़ाया मैं वही पूछूँगा, मुझे यहाँ वहाँ की घुमा फिरा के बातें मत बताया करो। ROH plus H2SO4 at 413 Kelvin. This is the most important. अब देखो ROH अगर मेरे पास एक ही टाइप का अल्कोहल है तो ऑब्वियस है कि ROR यानी कि सेम आर ग्रुप मिलेगा प्लस H2। इसका क्या मतलब कि मैंने अल्कोहल लिया, उसको सल्फ्यूरिक एसिड में, रादर अल्कोहल को सल्फ्यूरिक एसिड से ट्रीट किया तो बनेगा ईथर। ये फंडा समझ में आया? बहुत सिंपल चीज लिखा है मैंने, alcohol plus sulphuric acid gives ether plus water. ये समझा हाँ कि ना बोलो, ठीक है। अब देखो अपन जाते हैं थोड़ा सा प्रीवियस एक इस पे, हम्म, हमने किया था डिहाइड्रेशन रिएक्शन, हमने कवर किया था, इसको थोड़ा सा रिवाइज करवाता हूँ, कंपेयर करते हैं, इसको कंपेयर करते हैं। तो डिहाइड्रेशन मतलब रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल। क्या लिखा है देखो, स्ट्रॉन्ग डिहाइड्रेटिंग एजेंट का नाम क्या लिखा है, H2SO4, बरोबर है, मतलब हमने H2SO4 यहां पर यूज किया। अच्छा, हमने देखा alcohol, primary alcohol, secondary alcohol, tertiary alcohol reacting with H2SO4। तो क्या आपके दिमाग में यह आ रहा है कि सर यहां आपने जो लिखा है alcohol plus H2SO4 और वहां भी लिखा है alcohol plus H2SO4, basically आपने रिएजेंट सेम लिखे दोनों रिएक्शन में, बोलो हाँ कि ना? आया दिमाग में मैंने सेंटेंस क्या बोला? ध्यान से सुनना, ध्यान से सोचना बच्चों, घुमा फिरा के यहाँ वहां नहीं जा रहा हूं मैं, आपको बहुत सिंपली बता रहा हूं। दो अलग अलग रिएक्शंस है, दोनों में रिएजेंट्स एग्जैक्टली सेम है। क्या? Alcohol plus H2SO4, everybody agrees. इस रिएक्शन में, डिहाइड्रेशन में अल्कोहल और H2SO4 मिलने पर क्या बना था? क्या बना था? What was the product? Alkene बना था, राइट? और अब मैं आपको बता रहा हूं कि अल्कोहल प्लस H2SO4 मिलने पर क्या बन रहा है? Ether, which means I am showing you two different reactions having the same reagents but different products. बोलो यस और नो?
तो ऑब्वियसली आपको ये क्यूरियोसिटी आएगी, ये दिमाग में सवाल आएगा कि सर ऐसा क्यों कि एक जगह अल्कोहल को H two S O four से मिलाने पे एल्कीन बन रहा है और दूसरी जगह ईथर बन रहा है। तो मैंने जो बॉक्स किया है उसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा बच्चों। I hope now it is becoming clearer. So when I say alcohol plus H two S O four, it can give me two different types of reactions. If I have a reaction above 443 Kelvin, it will give me alkene. And if I have a reaction at 413 Kelvin, it will give me ether. So that is why you see मैंने जो बॉक्स में टेम्परेचर को स्टार मार्क किया वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बात अभी क्लियर हुई एकदम, हाँ कि ना सब लोग? यस, पक्की बात। इसको हमने बोला था dehydration reaction of alcohols, yes, और इसको हम बोल रहे हैं continuous etherification process. How nice, अभी एकदम क्लैरिटी आ गई होगी, I hope so. अच्छा, इसमें एक घोंचू जैसा सवाल हर बच्चा मुझे पूछता है, घोंचू जैसा नहीं है पर हर बच्चे के दिमाग में एक सवाल जरूर आता है, आपके दिमाग में भी आया होगा। क्या सवाल है वो? कि सर एग्जाम में अगर वो लोग ने हमको 425 केल्विन दिया तो हम कैसे जज करेंगे? इन दोनों के बीच में दिया तो 413 दिया तो हम ईथर लिखेंगे, 443 दिया तो हम एल्कीन लिखेंगे, ठीक है सर। 425 दिया तो एग्जामिनर गधा नहीं है, वो कभी ये नहीं पूछेगा। वो या तो आपको 413 से नीचे या 443 उससे ऊपर, यही दो टाइप के क्वेश्चन पूछेगा। समझ में आई बात? <clears throat> तो अगर आपके दिमाग में ऐसा फालतू सा सवाल आया कि हाँ सर 425 का क्या, तो ऐसा सवाल नहीं आना चाहिए क्योंकि ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में नहीं बनता। बोलो बात क्लियर हुई हाँ कि ना? <clears throat> है ना? तो 413 या उससे नीचे, मतलब अगर लो टेम्परेचर या 400 केल्विन, 300 केल्विन, 200 केल्विन ऐसा दिया हुआ है तो ईथर बनेगा। रूम टेम्परेचर दिया ईथर बनेगा, सीधी बात। हाई टेम्परेचर दिया 450 केल्विन दिया, 500 केल्विन दिया तो एल्कीन बनेगा। तो क्लियर हो गया। जैसे हम लोगों ने ये किया था, अब ये ध्रुव आया का फेवरेट रिएक्शन, वो बताएगा आंसर, होपफुली मैसअप नहीं करेगा। R x plus K O H, ये हमने दो तरीके से किया था, alkyl halide plus K O H. इसमें क्या दो पॉसिबिलिटी थी ध्रुव? हाँ, ये फेवरेट है ना आपका, क्योंकि आप हमेशा इसमें मैसअप करते थे स्टार्टिंग में। अब मैंने रटवाया ये आपको, बताओ क्या क्या पॉसिबिलिटी है के ओ एच के साथ?
R X plus K O H, बाकी Sahil R X plus K O H, क्या पॉसिबिलिटीज है? के ओ एच के दो पॉसिबिलिटीज किए हमने, एक, वेरी गुड, हमने इतनी बार ये रिपीट किया था, एक्वस और alcoholic, aqueous for substitution, alcoholic for elimination. मतलब कि मेरे रिएजेंट सेम, मेरी रिएक्शन कंडीशंस डिसाइड करेगी कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। ये नहीं भूल सकते, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ये बहुत जगह किया हमने, nucleophilic substitution S N one S N two में भी किया था, राइट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर समझने की जरूरत है आप लोगों को कि जब रिएजेंट सेम हो तो भी अलग-अलग प्रोडक्ट मिल सकता है, क्योंकि रिएक्शन की कंडीशंस अलग है। सो एग्जाम में ये जो पूरा का पूरा क्वेश्चन है ये बनेगा ऐसे ही, पर, पर रिएक्शन कंडीशंस डिसाइड करेगी कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। अच्छा, अब इस रिएक्शन को थोड़ा और डिटेल इन डेप्थ जाते हैं, इन डेप्थ, ठीक है। <clears throat> इन डेप्थ कैसे करना देखो, तो एग्जाम्पल नंबर मैं 1 ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ C two H five O H. Jonathan इसका नाम बताओ, C two H five O H, what compound is this? Jonathan, C, C two H five O H नाम किधर गया ये? Okay, Om, C two H five O H name. हाँ ऑफ कोर्स, हाँ तो क्या है? Ethyl alcohol, common name is ethyl alcohol, IUPAC is ethanol. और ऐसा फालतू प्लीज ऐसा स्टूपिड सवाल मत करो कि क्या बताने का है, मैंने साफ साफ पूछा नाम बताने का है, इसका एक ही नाम है इथेनॉल, ठीक है। When I ask you questions, don't counter question me, simply give me the answer. क्या है ये? इथेनॉल, बात खत्म। चलो C two H five O H, देखो अब यहाँ पर फंडा समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये ओ एच देगा, ये एच देगा, एसिड एच देगा, अल्कोहल ओ एच देगा, क्या निकलेगा? वाटर। ये वाटर दो अलग-अलग मॉलिक्यूल के बीच में से निकला कि एक अलग, एक अकेले मॉलिक्यूल का अंदर से निकला?
मेरा क्वेश्चन समझ में आया? दो अलग अलग मॉलिक्यूल के बीच में से निकला, बरोबर है। The water is contributed by two different molecules, तो इंटरमॉलिक्यूलर हुआ, इंटर। तो यहाँ पर कंपाउंड क्या बनेगा? C two H five O S O three H, ऐसा बनेगा, O S O three H. क्या किया मैंने, वो रेड वाला पार्ट हटाया और बाकी जो है उसको जोड़ दिया। अब नोट करना, ये स्टेप वन है बाय the way, note करना। अब यहाँ पर स्टुपिडिटी नहीं करनी है, ध्यान से देखना है, समझना है। नहीं समझा तो दस बार भी समझाऊँगा, कोई टेंशन नहीं है, पूछ लेना। स्टेप वन में क्या हो रहा है, इथाइल अल्कोहल। अब ये मैंने यहाँ पर क्लियरली आपके लिए ऊपर मेंशन भी कर दिया कि H two S O four sulphuric acid को मैं कैसे लिखूँगा, written as H O S O three H. ये अभी भी सल्फ्यूरिक एसिड ही है, H two S O four ही है, पर मैंने लिखने का स्टाइल बदल दिया, मैंने लिखा H two S O H O S O three H, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज, दूसरी चीज ध्यान देना, समझना। दूसरी चीज क्या हो रही है, स्टेप टू, स्टेप टू में क्या हो रहा है देखते हैं। ये जो C two H five O S O three H बना था बच्चों, that will react with another mole of, नहीं, that will react with another mole of alcohol, that will react with another mole of alcohol. And here, here notice this OSO3H will take one proton or H from here, and what will be made again, tell me. ये जो बॉक्स में है ये क्या बन गया, चेक करो, H2SO4 exactly, which means that H2SO4 has to be regenerated. But what is the product? C2H5. Check, मैं इसको अंडरलाइन करूँगा, समझेगा। C2H5 O C2H5 बन गया ईथर, बोलो हाँ कि ना, है ना। और क्या नोटिस किया आपने? आपने ये नोटिस किया कि सर H2SO4 जो हमने स्टार्टिंग में डाला था वो तो रीजनरेट हो गया, और रीजनरेट हुआ तो अगर मैं अल्कोहल एक्सेस में ले लूँ तो अल्कोहल के तो बहुत सारे मॉलिक्यूल अवेलेबल रहेंगे, H2SO4 हर स्टेप के बाद वापस आएगा, तो क्या ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चालू रहेगा? H2SO4 के रीजनरेट होने से क्या ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली चालू रहेगा? अब आप लोगों को नाम समझ में आया क्या? बोलो हाँ कि ना। क्या नाम है? नाम क्या है?
हाँ, सो ये एग्जाम में, ये आपके बोर्ड एग्जाम में टू मार्क्स या थ्री मार्क्स के लिए आ सकता है। Explain why continuous etherification is continuous. तो क्या करना है आपको, स्टेप वन स्टेप टू लिखना है और ऐसा दिखाना है कि हाँ स्टेप टू में H two S O four is getting regenerated, hence the process becomes continuous. अच्छा, यहाँ पर आपको एच टू ओ लिखना है नहीं लिखना है वो ठीक है, कोई बहुत बड़ी रेलिवेंट बात नहीं है, आप लिख सकते हो। अच्छा, सपोज मैं इसका नेट रिएक्शन लिखना चाहूं बच्चों, मैं इसका नेट रिएक्शन लिखना चाहूं तो किस तरह से होगा देखते हैं। यस, अब इसका नेट रिएक्शन, नेट रिएक्शन मतलब टोटल रिएक्शन। अब हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में बहुत जगह पे ये बहुत बार किया। C two H five O S O three H ये दोनों साइड पे, तो ये कैंसिल होगा। H O S O three H है ये दोनों साइड पे, ये कैंसिल होगा, सल्फ्यूरिक एसिड। तो नेट रिएक्शन टेक्निकली आपको कुछ इस तरह का दिखेगा बच्चों कि मैंने दो मोल इथाइल अल्कोहल लिया एट 413 केल्विन, एसिड का प्रेजेंस था, सिर्फ एसिडिक मीडियम था, और उसका इथाइल यानी कि डाई इथाइल ईथर बन गया। बहुत ही आसान। तो इस, इस पर्टिकुलर पूरे रिएक्शन को समझने से दो तीन ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स प्रूव हो गए। कौन से कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स प्रूव हुए देखते हैं। Note one, this process is better और rather is more suited to make simple ether या मिक्स ईथर। कौन सा वाला, सिंपल Ethers और mixed ethers more suited to make. साथ में बोलते जाओ, कितनी बार बोला, रिपीट करते जाओ, नहीं तो याद नहीं रहता आप लोगों को। हाँ, use to use to make what, simple ethers. थोड़ी सी कॉमन सेंस लगाते हैं, हमने एक ही टाइप का अल्कोहल लिया तो एक ही टाइप का अल्काइल ग्रुप आएगा तो सिंपल ईथर बनेगा, right. Secondly, H two S O four is regenerated, H two S O four is regenerated, hence the process becomes continuous, hence the process becomes और process is continuous.
बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन, ठीक है। And last but not the least, here below the alcohol molecule you have to write excess. And third, जैसा मैंने कहा, last but not the least, very important, it's an example of intermolecular dehydration. वापस हमने जो कंपेयर किया था, हमने कंपेयर किया था डिहाइड्रेशन ऑफ Alcohols के साथ में इसको, और वहाँ पर मैंने आपको ये क्लियरली बोला था कि ये जो alcohol plus H two S O four alkene दे रहा है, ये इंट्रामोलिक्यूलर होता है। इंट्रा, इंट्रा मतलब एक ही मॉलिक्यूल में से पानी निकला, इंट्रा विद इन, और इंटर का मतलब दो अलग-अलग मॉलिक्यूल के बीच में से। बोलो हाँ कि ना? क्लियर है? कोई डाउट है इसमें तो पूछ लो, एकदम क्रिस्टल क्लियर सबको। चलो नेक्स्ट वाले पे जाते हैं। नेक्स्ट जो सेकंड हमारा method of preparation, second, second हमारा मेथड ऑफ प्रिपरेशन है वो है विलियमसन्स। ये हमने ऑलरेडी बहुत बार किया हुआ है, फिर भी आपको याद नहीं होगा, I am very sure. I am getting more and more disappointed with you all, which means ऐसा after I finish my lecture you all don't even open your books. ये मैं ऐसे कम से कम हजार बार आप लोगों को क्लास में बता चुका हूँ कि इसको मैंने नाम रखा, क्या नाम रखा अपन ने, रोना रिएक्शन मैं इसको बोलता हूँ। मतलब टिपिकली अगर मुझे आपको फटाक से याद दिलाना है तो मैं हमेशा बोलता हूँ रोना रिएक्शन, यानी कि विलियमसन्स ईथर सिंथेसिस। ये एच डी ए में as part of, uh, nucleophilic substitution S N reaction, हमने, हमने 10 रिएक्शन लिखे, मैंने आपको 10 रिएक्शन लिखवाए थे एच डी ए में, uh, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में, उसमें से ये एक था। किसी को याद है क्या था इस रिएक्शन में, क्या था विलियमसन्स ईथर सिंथेसिस में, क्या आता है? करेक्ट, एक्स माइनस जाता है, बरोबर है, very good. O H minus कैसा? O R, O R, very good, O R. Example 1, step number, at least Sahil you are making an effort, that's good. बाकी तो यहाँ पे सब, ओम तो आज बहुत दिन बाद वापस आया, वो तो ठीक है।
Hmm. Jonathan and Dhruv, you all are not studying. Not at all. You all don't open your books. And please don't try arguing with me on this. Step example number one, step one. Again, it's a two-step reaction. Simplified version, let's see. Alcohol plus Na. अभी सोडियम रिएक्शन, सोडियम मेटल लिखा है मैंने, alcohol plus metal, sodium metal लिखा है, तो एरो पे क्या आएगा ये बताओ। वेरी गुड, एरो पे क्या आएगा? Dry ether. Obviously because reactive metal use कर रहा हूं तो एरो पे आएगा भाई ड्राई ईथर, ये तो बरोबर है। तो क्या बनता है? C two H five O N A plus H. ये यहां तक एकदम सिंपल है। That is step number one. अच्छा, स्टेप नंबर टू, स्टेप टू देखो, अब स्टेप टू बोलता है कि भाई मेरे पास आर ओ एन ए तो है और इसके साथ में मुझे करस्पॉन्डिंग एल्काइल हैलाइड चाहिए। अब एल्काइल हैलाइड हम लोग लिखते हैं आर एक्स, मैं ले लेता हूं मिथाइल ब्रोमाइड फॉर एग्जांपल। क्या लिया मैंने? मिथाइल ब्रोमाइड, और ये N A O C two H five, एकदम आसान, N A O C two H five. क्या बनेगा? ये एन ए बी आर निकल जाएगा। तो ये मैंने बहुत बार बताया आप लोगों को, फिर से बता देता हूं कि भाई बी आर माइनस जाएगा और O C two H five आएगा। एक माइनस जा रहा है, एक माइनस आ रहा है, एक न्यूक्लियोफाइल जा रहा है, एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, यानी कि न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो रहा है। बोलो हाँ कि ना? अगर भूल गए थे ये रिएक्शन तो अभी याद आ गया कम से कम। I know मैं आज आप लोगों को बहुत डांट रहा हूं, बट वो आपके भले के लिए है। आपको मुझे गाली देनी है तो दे सकते हो, पर आपको मार्क्स आएंगे तो शायद मुझे अच्छा लगेगा, शायद क्या मुझे डेफिनेटली अच्छा लगेगा, है ना। गुस्सा निकालना है तो मुझे आके बाद में गाली वाली दे देना, चलेगा, पर फिलहाल पढ़ाई करो, ठीक है। तो एन ए बी आर निकल गया, क्या बना? सी एच थ्री बना बेटा बच्चों, C H three O C two H five ये बन गया। क्या प्रूव हुआ इससे कि ये सिंपल ईथर था कि मिक्स ईथर था, ये बताओ। और जवाब देते रहो, जितना इन्वॉल्व रहोगे, जितना जवाब दोगे, रिपीट करोगे, उतना आपको याद रहेगा। चुपचाप ऐसे स्टैचू की तरह बैठ के सिर्फ वीडियो देख लिया और बंद करके खत्म, उसके बाद इसलिए गड़बड़ होती, याद नहीं रहता। चलो बोलो, क्या बना? सिंपल बना कि मिक्स्ड बना? मिक्स्ड ईथर बना, मिक्स ईथर बना। इसके पहले वाले प्रोसेस में हमने एक ही अल्कोहल लिया था, पर यहां पर आप नोटिस करेंगे, और ये तो कोई भी बच्चा कॉमन सेंस है ये नोटिस करेगा ही, कि यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप अलग है सर, यहाँ पे एक अल्काइल ग्रुप अलग है, तो दो अलग अलग अल्काइल ग्रुप है ओम, तो मिक्स्ड बनेगा कि सिंपल बनेगा बेटा?
मिक्स बनेगा ऑब्वियसली। तो यहाँ इस रिएक्शन की जो नोट है उसमें हम लोग फर्स्ट लिखेंगे preferred method for making mixed ether. तो एकदम इजी हो गया हमारे लिए, हमने दो ही मेथड ऑफ प्रिपरेशन किए। पहला वाला, अ, सिंपल बनाने के लिए था, ये वाला मिक्स बनाने के लिए था। तो आपको एग्जाम में वो पूछेगा भाई कि अगर आपको मिक्स्ड वाला बनाना है तो आप कौन सा मेथड प्रेफर करोगे, विलियमसन्स सिंथेसिस। और आपको बोलेगा भाई सिंपल वाला बनाना है तो आप कौन सा प्रेफर करोगे, कंटिन्यूअस इथेरिफिकेशन प्रोसेस प्रेफर करोगे। एकदम बात क्रिस्टल क्लियर हो गई, बोलो हाँ कि ना, है ना? यस, ओके। तो ये हम लोग लिख देते हैं यहाँ पे मिक्स्ड ईथर यानी कि अनसिमेट्रिकल ईथर बनाने के लिए आपका ये प्रेफर्ड मेथड है, ठीक है। सेकंड कि इट फॉलोज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। ये जो मैं नोट में लिखता हूं ना, ये आप लोगों के लिए सीईटी के लिए इंपॉर्टेंट है, बोर्ड्स के लिए ठीक है इतना ज्यादा नहीं, बट सीईटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन मैकेनिज्म फॉलो करता है, ठीक है। ये S N to mechanism follow कर रहा है, S N to mechanism follow कर रहा है मतलब primary will be more reactive in than tertiary, है ना। मैंने दो का एक, एक का दो, एस एन टू में प्राइमरी का ज्यादा फायदा ये है रिएक्शन और एस एन वन में टर्शरी का, ये बोला हुआ है, बार बार रिपीट करते रहो, ठीक है। तो preferred method for making mixed ethers nucleophilic substitution mechanism. और एक एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, आप लोग मुझे प्रोडक्ट बताएंगे, अब मैं नहीं बताऊंगा प्रोडक्ट, आप बताएंगे, ठीक है। चलो मैं ले लेता हूं मिथाइल अल्कोहल। क्या ले रहा हूं मैं, मिथाइल अल्कोहल प्लस सोडियम। क्या बनेगा प्रोडक्ट? प्रोडक्ट क्या बनेगा बताओ जल्दी जल्दी। C H three O N A, बरोबर। बाय the way इसका नाम कोई पूछेगा तो बता सकते हो, हाँ इजी है, sodium O, O C H three, अभी पिछले पेज पे ही लिखा था। हाँ बाजू वाला nascent hydrogen, correct, very good. वो एसिडिक कैरेक्टर को प्रूव कर रहा है ना, वो हाइड्रोजन निकाल रहा है, मतलब कोई भी चीज जब हाइड्रोजन देती है तो एसिडिक कैरेक्टर, और ओ एच देती है तो बेसिक कैरेक्टर, है ना। अब देखो दूसरा मैंने लिखा, अ, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, कोई दूसरा बड़ा ले लेते हैं, बेंजीन रिंग वाला ले लेते हैं। अ, ओके जॉनथन इसका नाम बताओ, ये जो मैंने कंपाउंड लिखा ये वाला बेंजीन रिंग विद क्लोरीन, इसका नाम क्या है? इजी है, अभी किया था Phenols में भी किया था। नहीं, इसका रिएक्टेंट का नाम बता बेटा, ये, ये वाले का, ये देख मेरा कर्सर दिख रहा है ना जिसपे, इसका नाम बता।
क्या क्या दिख रहा है वो तो बोल, क्या फंक्शनल ग्रुप क्या दिख रहा है, ये क्या है फंक्शनल ग्रुप क्या है? सिर्फ बेंजीन और क्लोरीन वाला, सिर्फ बेंजीन और क्लोरीन वाला पूछ रहा हूं, उसका नाम क्या है? वो क्लोरोबेंजीन है जॉनथन, बरोबर है, ध्रुव करेक्ट है। Chlorobenzene, how difficult is it? ये क्या दिख रहा है? क्लोरो, बोलना क्लोरो, क्लोरो, और ये क्या है? बेंजीन रिंग है, तो क्या नाम है इसका? Chlorobenzene, right. NaOCH3 के साथ में NaCl निकला। अब प्रोडक्ट क्या बनेगा? प्रोडक्ट बनेगा मिथाइल, ये मिथाइल ग्रुप है, फिनाइल, ये फिनाइल ग्रुप है, ईथर। इजी हो गया, इतना इजी है। Methyl phenyl ether plus sodium chloride. Yes, ये ध्रुव को ना बाय प्रोडक्ट में ज्यादा इंटरेस्ट है, प्रोडक्ट से ज्यादा। इधर नेसेंट हाइड्रोजन, इधर नेसेंट हाइड्रोजन, इधर सोडियम क्लोराइड। अच्छा बाय the way, आप लोग सपोज बोर्ड एग्जाम में ये रिएक्शन, सपोज क्या ये रिएक्शन आता ही है, जनरली आता है, बहुत बार आता है ये रिएक्शन बोर्ड एग्जाम में। अगर वहां पे बाय प्रोडक्ट लिखना भूल गए तो आधा मार्क कटेगा, बट प्रोडक्ट लिखना भूल गए तो पूरा रिएक्शन, सपोज आपने प्रोडक्ट में गड़बड़ की और बाकी सब कुछ राइट लिखा है तो भी पूरा जीरो मिलेगा, आ, तीन में से आधा मार्क, दो में से आधा मार्क ऐसा नहीं मिलेगा। तो प्रोडक्ट पे फोकस करना ऑफ कोर्स, इसीलिए तो ये बॉक्स किया है ताकि आपको आसानी से याद रहे कि ये जुड़ने के बाद जो बना वही प्रोडक्ट है। तो सारे बच्चों ये चीज प्रैक्टिस करना, ये चीज फॉलो करना। मैंने क्या, मैं जानबूझ के ऐसे लिखता हूँ आपके, आपके लिए इजी बनाने के लिए कि ये जो बीच में ये बॉक्स है इसका हटा दो, तो जो बचा उसको सीधा लाइन से लिखो, वही आपका प्रोडक्ट है। Is this easy to understand? बोलो यस और नो। कुछ भी इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी है। और किसके कौवा बोल रहे हैं? हाँ, तो यहाँ पर आप देखो तो मैं इसको भी स्टेप वन स्टेप टू के हिसाब से लिख देता हूँ। नोट करेंगे कि दोनों रिएक्शन हमने जो लिखे मेथड ऑफ प्रिपरेशन में लंबे चौड़े रिएक्शन थे और दोनों में दो स्टेप्स हो रहे थे। I hope ये एकदम से क्लियर है। ओके, तो सिर्फ दो रिएक्शन थे, कंटिन्यूस ईथरिफिकेशन, एक विलियमसन्स ईथर सिंथेसिस, एकदम इजी सिंपल। नेक्स्ट देखते हैं, अब आते हैं हम लोग के रिएक्शंस ऑफ ईथर पे। अब रिएक्शंस ऑफ ईथर बहुत ही मस्त इजी सिंपल वाले हैं, थोड़े से ट्रिकी है, थोड़े से ट्रिकी है, मैं आपको अभी बता देता हूं तो क्लियर हो जाएगा।
Before you go to reactions of ethers, note that the popular common ones, aliphatic में अगर मैं देखूं, एलिफैटिक यानी ओपन चेन वाले में, तो ये वाला सबसे कॉमन है। अच्छा, इसका नाम क्या होगा, कोई बता सकता है? ये जो पहला वाला मैंने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, इसका नाम क्या होगा? बहुत सिंपल नाम है, C two H five O C two H five. What is the name, tell me. हम्म, इतना नहीं बता पा रहे हो आप लोग यार। दो इथाइल ग्रुप है तो डाई इथाइल, हाँ डाई इथाइल ईथर। इसका नाम है, मैंने अभी बताया, मिथाइल फिनाइल ईथर, राइट। पर this is known by its popular name, ये याद रखना पड़ेगा आप लोगों को, this is known by its popular name anisole. क्या नाम है बच्चों इसका, रिपीट करो स्ट्रक्चर का, एनिसोल, यानी कि एरोमेटिक ईथर है ये। बेंजीन रिंग के अंदर मैंने मिथॉक्सी ग्रुप लगाया है, तो उस चीज का नाम क्या होता है, एनिसोल होता है। क्या होता है, एनिसोल। ओम, ओम सिंह किधर है, कार्तिकेय? हाँ हाँ, बोलने का पैसा लग रहा है या फिर, अ, नाश्ता नहीं किया है? क्या नाम है इसका, ओम। ठीक है, तो रिएक्शन समझने के लिए ये दोनों स्ट्रक्चर्स को दिमाग में रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये दो, दोनों स्ट्रक्चर बहुत बार आने वाले हैं, बहुत जगह आने वाले हैं, ठीक है ना। अ, अभी सपोज मैं ऐसा बना दूं, अच्छा और एक एग्जांपल दे देता हूं कि सपोज मैं ऐसा बना दूं C H three O C H three या C H three O C two H five, तो क्या लिखोगे इसका नाम आप बताओ? ये तो इजी हो गया। एल्काइल ग्रुप देख के नाम लिखना है अभी, कम ऑन, एल्काइल ग्रुप देख के बस नाम लिखना है। क्या नाम होगा इसका? क्या तुम लोग गोचो यार, दो एल्काइल ग्रुप है तो तुम एक बताते हो, मिथाइल ईथर, अरे दूसरा खा गया, इथाइल मिथाइल ईथर, एक इथाइल दिख रहा है, एक मिथाइल दिख रहा है, ईथर है, एक इथाइल दिख रहा है ना सी टू एच फाइव, एक मिथाइल दिख रहा है ना सी एच थ्री, तो लिखना इथाइल मिथाइल ईथर, सिंपल। ठीक है, तो यहां पर ये वाला पहला वाला सिंपल है कि मिक्स्ड है बताओ?
पहला वाला सिंपल है, पहला वाला सिंपल है। ये सेकंड, ये वाला कौन सा है जिसपे मेरा कर्सर है? एनिसोल मिक्स्ड, और ये इथाइल मिथाइल, इथाइल पे मिक्स्ड, यस। तो यहाँ पर एक क्लैरिटी है अपने दिमाग में कि हाँ सिंपल वाला कौन सा है, मिक्स्ड वाला कौन सा है। रिएक्शंस में ये इंपॉर्टेंट चीज है जिसको ध्यान में रखना है। सिंपल वाले अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं, मिक्स्ड वाले अलग तरीके से रिएक्ट। यस ऑफ कोर्स, दोनों के अलग अलग टाइप के रिएक्शंस है, इसलिए ये ध्यान में रखना जरूरी है। देखो अब हम लोग जाते हैं रिएक्शंस पे, और रिएक्शंस याद करने के लिए मैं आपको एक आसान सी ट्रिक दे रहा हूं, आसान सी ट्रिक, ठीक है। इस H I H I H Y, high high और हाई, बस तीन चीज, बहुत आसान, हाई हाई और हाई, एकदम आसान, तीन रिएक्शन डन, चुटकी में हो जाएगा। कैसे? एच आई है, ये कोल्ड हाई, तो पहला वाला याद करने का कोल्ड एच आई, दूसरा वाला याद करने का हॉट एच आई, तीसरा वाला हाई मतलब हाइड्रोलिसिस। याद रहेगा बोलो हाँ कि ना, इजी है, सिंपल। तीन रिएक्शन करने वाले अपन तीनों रिएक्शन को अपन डिवाइड कर लेते हैं एकदम ऐसे आसानी से। तो हमने <clears throat> पहला देखा कोल्ड एच आई। अब कोल्ड एच आई में अब मैंने आप लोगों को क्या बताया बच्चों कि देखो सिंपल ईथर हो सकता है, मिक्स्ड ईथर हो सकता है। हर रिएक्शन को अपन दो कैटेगरी में लिखेंगे, एक सिंपल के लिए एक मिक्स के लिए। बात समझ में आ रही है हाँ कि ना, है ना? इजी हो गया। तो एक सिंपल के लिए लिखेंगे अपन और एक मिक्स के लिए। देखते हैं चलो कैसा लिखना है। तो पहला हम लोग लिखेंगे ether plus H I bracket में या नीचे यहां पर कोल्ड। अच्छा कोल्ड लिख सकते हो या एरो पे जीरो डिग्री सेल्सियस लिखना है तो लिख सकते हो, 273 केल्विन लिखना है तो लिख सकते हो, रूम टेम्परेचर लिखना है तो लिख सकते हो, कुछ भी आ सकता है एरो पे। एच आई आना चाहिए, नीचे कोल्ड रूम टेम्परेचर जीरो डिग्री कुछ भी चलेगा। तो ये देगा आपको R I plus R O H. कैसे क्यों मैं आपको समझाता हूं और आपको बहुत इजी लगेगा ये, ट्रस्ट मी, क्योंकि मैं आपको एक क्या रहेगा एच आई का, एच सी एल का नाम क्या बताओ, हाइड्रो, हाइड्रोक्लोराइड कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड घोचू, तो हाँ तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बोलना, हाइड्रोक्लोराइड क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो ये हाइड्रो, ये हाइड्रो अगर वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है तो ये हाइड्रो आयोडिक एसिड होगा ना। मतलब एचसीएल तो मैं फोर्थ स्टैंडर्ड के बच्चे को पूछूँगा तो भी नाम पता होगा। उसमें भी आप कुछ नया लॉजिक लगाते हो ध्रुव, उसमें आर्ग्यू कर रहे हो कि ये, ये वो नहीं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिंपल, हाइड्रोक्लोराइड नहीं। और वैसे ही जैसे वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो ये हाइड्रोआयोडिक एसिड, इजी। अच्छा एच बी आर क्या रहेगा फिर उस हिसाब से? हाइड्रोब्रोमिक एसिड, पूरा बोलना, हाइड्रोब्रोमिक एसिड। तो ether plus hydroiodic acid, H I, H I मतलब सिंपल एच आई बोलते हैं अपन, या हाइड्रोआयोडिक एसिड पूरा बोलना है तो बोल सकते हो। Ether plus H I cold में gives R I, R I क्या है? एल्काइल आयोडाइड प्लस अल्कोहल, ठीक है। अब इसका रिएक्शन का एग्जांपल देखते हैं। अब एग्जांपल वन में सिंपल ईथर के साथ लिख रहा हूं, हाँ जी, ओके। हम ये ऐसा लिख रहे हैं यहाँ पे, जब कोल्ड के साथ रिएक्शन होगा, ether plus cold H I होगा तो एल्काइल आयोडाइड प्लस अल्कोहल बनेगा। उसका एग्जाम्पल वन मैं लिख रहा हूं सिंपल ईथर के साथ। अब सिंपल ईथर में मैंने मिथाइल मिथाइल ऐसा ले लिया। अब इसका रिएक्शन मैं कर रहा हूं कोल्ड एच आई के साथ। नोट करो, मैं आपको यहां पर ट्रिक बता रहा हूं, बहुत इजी है। सीओ बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच आई को जोड़ो, बन गया आंसर। देखो, बोलो हाँ कि ना। क्या बना sir? C H three I बन गया plus C H three O H बन गया। बात समझ में आ गई? तो सिंपल ईथर में आपको रॉन्ग होने का स्कोप ही नहीं है। पूछो क्यों? क्योंकि दोनों साइड तो सेम एल्काइल ग्रुप है, एक का आयोडाइड बनाओ, एक का अल्कोहल बनाओ, कोई टेंशन की बात है कि नहीं है? हाँ, सिंपल हो गया ये। अच्छा, मुद्दा कहाँ है? मुद्दा है मिक्स्ड वाले में। क्यों मिक्स्ड वाले में मुद्दा, ये भी समझाता हूं। क्योंकि सर मिक्स्ड वाले में हम कैसे डिसाइड करेंगे? बच्चों का सवाल क्या आता है कि सर आपने अगर मिक्स्ड ईथर डाल दिया, पहले इसको समझो क्या क्या है। तो दो पॉसिबिलिटी है, दो संभावनाएँ हैं। एक कि सी एच थ्री को आई मिलेगा और सी टू एच फाइव को एच मिलेगा। क्लियर हुआ ये? ऐसा एक पॉसिबिलिटी है बच्चों, हाँ कि ना?
दूसरी पॉसिबिलिटी है कि सी एच थ्री कि, आ, कि सी टू एच फाइव को आई मिलेगा और इसको एच मिलेगा, ये भी पॉसिबल है। तो सर ये दोनों में से कौन सा वाला रिएक्शन एक्चुअली होने वाला है, हम कैसे जज करें? ये सवाल आया दिमाग में पहले, सवाल समझ में आया? लॉजिकल सवाल है, बोलो हाँ कि ना, है ना? तो इस लॉजिकल सवाल, सवाल का मैं आपको लॉजिकल जवाब बताता हूँ। तो what happens in this reaction, I am writing a statement, a small note which you will directly get the answer from. जब मिक्स्ड ईथर कोल्ड HI के साथ रिएक्ट करता है, when mixed ether reacts with cold HI, cold HX भी बोल सकते हो, HCl, HBr भी चलता है। Smaller alkyl group goes with I minus except if it is a tertiary group. पहली बात, यहां पर एक इथाइल है एक मिथाइल है, टर्शियरी तो है ही नहीं। बात समझ में आई? एक इथाइल है एक मिथाइल है, टर्शियरी तो है ही नहीं। तो जो स्मॉलर ग्रुप है, अब ये दोनों में से स्मॉलर ग्रुप कौन सा है ये बताओ। चलो, इथाइल और मिथाइल में से छोटा ग्रुप कौन सा है? तुम लोग अपने रिटार्डेड होने का सबूत क्यों दे रहे हो? इथाइल छोटा है मिथाइल से, एक में एक कार्बन एक में दो कार्बन है। बाकी लोगों ने इथाइल बोला, सबने मिथाइल बोला, हाँ तो गलत है ना, किसी ने तो वही मेरे को इथाइल ही सुनाई दिया। ये वाला स्मॉलर ग्रुप है, बोलो हाँ, सब लोग अग्री करते हो? साहिल कहाँ मिस्टेक हुई समझा? हाँ, तो अब, अब मुझे बताओ फर्स्ट वाला करेक्ट है कि सेकंड वाला करेक्ट है?
प्रोडक्ट्स में जो मैंने फर्स्ट में लिखा है कि सेकंड में लिखा है, जो ये ये पहला, ये पहली लाइन ये करेक्ट है कि सेकंड लाइन ये करेक्ट है, कौन सी वाली राइट है बताओ? फर्स्ट वाली ऑब्वियसली। क्यों? क्योंकि मेरा जो नोट का स्टेटमेंट है वो उसको फॉलो कर रहा है। बात समझ में आ गई सबको? अभी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो ये रॉन्ग था, ये करेक्ट था। I hope ये सबको क्लियर है, बोलो हाँ कि ना। और ओम आपको क्या पैसे लग रहे क्या बोलने के? तो यहाँ पर आ जाता है C H three I plus C two H five O H. बहुत ही सिंपल फंडा है, छोटे वाले ग्रुप को आई दो तो जो बच गया उसको, तो यहाँ पर ये कॉमन सेंस की बात हो गई। अब जरा फिर से एक बार देख लेते हैं कि भाई ये ऐसा था तो मैं बॉन्ड को ब्रेक करूँगा यहाँ से और इस ग्रुप को आई दूँगा, तो बचा क्या C two H five O, उसको मिलेगा एच, तो आंसर ये हो गया, खत्म। इसका नाम तुम लोग इतने बेसिक सिंपल सिंपल चीजों का नाम लिख पा रहे हो कि नहीं, I don't know, है ना। एल्काइल हैलाइड चैप्टर करने के बाद भी मिथाइल आयोडाइड एंड ये इथाइल अल्कोहल, सिंपल। ये बात क्लियर हुई? Simple ether and mixed ether अलग अलग। और ये नोट, अगर टर्शरी होता तो भले ही वो छोटा होता या बड़ा होता, वो एल्काइल हैलाइड के साथ ही जाता, आयोडाइड ही बनता, ठीक है। सो ये स्टेटमेंट को थोड़ा सा कंप्लीट कर देते हैं। If tertiary group is present, फिर स्मॉलर लार्जर कुछ नहीं होता, फिर सीधा हो जाता है टर्शरी ग्रुप is present तो टर्शरी अल्काइल हैलाइड बनेगा, सिंपल, ठीक है। बट ऐसे रिएक्शन जनरली आपको इसमें नहीं आएँगे, बोर्ड्स में नहीं आएँगे। ये हो गया हमारा कोल्ड एच आई के साथ reaction, that is the first one. Second, अब क्या था second boss? Ether plus hot H I. तो या तो एरो पे ट्रायंगल का मतलब हीट हो सकता है, या तो सीधा सीधा यहाँ पे लिखा रहेगा हॉट एच आई। अब यहाँ पर आपके लिए बहुत ही आसान है, R I plus R I plus H two. बात खत्म। इसमें कोई टेंशन नहीं है क्योंकि अलग-अलग कुछ प्रोडक्ट नहीं है, सिर्फ दोनों का एल्काइल आयोडाइड ही बनाना है। एग्जाम्पल के हिसाब से समझा देता हूं, बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। Example one is for simple ether. Example one is for simple ether. क्या है सिंपल ईथर? Let's see. तो मेरे पास C two H five O C two H five है plus hot H I. Now एक ट्रिक याद रखना, जब हॉट एच आई रहेगा तो मतलब समझ जाना कि वो एक्चुअली दो मोल एच आई की बात कर रहा है। सब लोग को ये समझा मैंने क्या बोला? Hot H I means how many moles of H I? Two moles of H I. ये बस इतना याद रखना है आपको। ये सिंपल सी चीज याद रखोगे आपका सब सॉर्टेड रहेगा, आंसर अपने आप आ जाएगा। हॉट एच आई मतलब two moles of H I. अब क्या फंडा है देखो, सीओ बॉन्ड और सीओ बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू आई आई को जोड़ो। तो यहाँ से क्या बच गया बच्चों? दो एच आई में से दो आयोडीन तो चले गए, तो क्या बचा बोलो हाँ कि ना? क्या बचा पहले ये बताओ। दो एच बच गए, और यहाँ पे सेंटर में से क्या बचा था? ओ, तो क्या बनेगा? H two O. H two O तो निकल गया समझा। और ये दोनों में से प्रोडक्ट क्या बने? अब तो कोई अंधा भी देख के लिख लेगा भाई, C two H five I plus C two H five I. बोलो हाँ कि ना? बहुत इजी, बहुत सिंपल। तो इसका अगर मैं जेनरिक रिएक्शन लिखना चाहता तो मैं ऐसा लिखता ना, R O R plus H I gives R I plus R I plus H two O, जो ऊपर लिखा है। अच्छा, example two, example two mixed ether के लिए। अब मुझे इसमें मिक्स्ड ईथर में कोई टेंशन है क्या? कोल्ड एच आई में था, वहाँ पे कॉम्बिनेशन थे, यहाँ पर भले मिक्स्ड ईथर हो या सिंपल ईथर हो, क्या फर्क पड़ता है? दोनों का क्या बनने वाला है? अल्काइल आयोडाइड ही बनने वाला है। बोलो हाँ कि ना? तो इसमें कोई टेंशन की बात ही नहीं है। C two H five O C H three plus दो मोल एच आई, कैसा? हॉट एच आई। तो प्रोडक्ट में क्या बनेगा जॉनथन? क्या बनेगा प्रोडक्ट? चलो बताओ। हम्म, प्रोडक्ट तुम क्या बोल रहे हो? मतलब जो रिएक्टेंट मैंने लिखा है वही बोल रहे हो वापस प्रोडक्ट में।
ध्रुव आया, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, हम्म, बर perfect, very good. C two H five I plus C H three I, जो दो एल्काइल ग्रुप्स है उनके साथ में आयोडीन लगाना है। जॉनथन, आपको नहीं समझ में आ रहा है ये कहां पे डिफिकल्टी आ रही है, बताओ मेरे को। मुझे ये बताओ, सुनो, मैंने ये इतना सिंपल किया है, सिर्फ ऐसे इमेजिन तो कर ही सकते हो कि बॉन्ड को तोड़ो, आई को लगाओ। तो यहां जो लिखा है ना, यही आपका आंसर है। ये देखो, ये देखो, ये आपका प्रोडक्ट है, ये आपका प्रोडक्ट है। ऐसे किया ना सबने अपने दिमाग में, और नहीं किया तो ऐसे ही सोचो, इसके लिए तो ये लिखा है। अभी क्लियर हुआ हाँ कि ना? हाँ। अब इसका नाम बताओ, इसका नाम बताओ ओम, इस कंपाउंड का नाम बताओ। चलो, क्या क्या दिख रहा है इसमें, सिर्फ जो दिख रहा है उतना बताओ। क्या ग्रुप है ये, कौन सा ग्रुप है? सी टू एच फाइव कौन सा ग्रुप है? सी टू एच फाइव मतलब क्या, ग्रुप का नाम क्या है? सवाल पूछने पे तुम लोग का माइक बंद हो जाता है, सब बंद हो जाता है ना, बरोबर है। हाँ, साहिल, इसका नाम बता बेटा। हम्म, पूरा नाम। एक, एक मिनट, ये क्या बोला, ये क्या बोला? इथाइल क्या? तो किधर भी कुछ भी चिपकाएगा क्या? अल्कोहल किधर से आया ये बता जरा। क्या लिखा मैंने? आई लिखा है ना। अल्कोहल कौन सा ग्रुप है? Alcohol is what functional group? हाँ, तो ये यहाँ पे है, कहीं पे OH लिखा हुआ दिख रहा है क्या? तो अल्कोहल क्यों बोला? तो मतलब कुछ भी बोलते हो क्या?
ऐसा मन किया मेरे को अल्कोहल, मैं अल्कोहल बोलेगा ऐसा कुछ भी दिख, दिख रहा है क्या अल्कोहल दिख रहा है? नहीं ना, कुछ भी क्या बोलते हो। मिथाइल आयोडाइड, इथाइल आयोडाइड, मतलब एचडीए चैप्टर में झक मार रहे थे सबके सब। आईआईटी करना है तुम लोगों को। बेसिक नॉमेनक्लेचर नहीं बता पा रहे हो, मतलब ग्रुप देख के ऐसा C two H five ethyl है, आई मतलब आयोडाइड है, इतना ये इससे ज्यादा सिंपल चीज होती नहीं है। अल्कोहल बोल रहे हैं। I'm going to have a word with all of your parents today. Jonathan, I'm going to call your mom. Dhruv, I'm going to call your mom. Sahil, same. Om, आपके मम्मी से तो मैं कल मिल के आया हूँ, बात करके आया ऑलरेडी। हाँ, आपने आंसर दिया है, फिर भी आपको और, आपको और प्रैक्टिस करने की जरूरत है। ध्रुव, आपने कुछ बहुत खास आंसर नहीं दिए, ठीक है। आपको जितना मैंने पूछा आपने सिर्फ घुमा घुमा के बात बताई है मुझे। या हाइड्रोक्लोरिक एसिड को हाइड्रोक्लोरो, इसको वो, सर वो मेटल तो होता है ये। मैंने आपको आर्ग्यू मत करो, मैंने आपको सिंपल पूछा, सिंपल क्वेश्चन पूछा, सिंपल आंसर देने का, गोल गोल नहीं घुमाने का। सर वो मेटल होता है ना, सर वो होता है ना, कुछ नहीं, जितना सवाल पूछा जितना पढ़ा है उतना आंसर देने का, सिंपल। और दिस अप्लाइज टू एवरीबडी। इसका मतलब है कि लेक्चर खत्म होने के बाद आप में से कोई भी एक जन बुक उठा के पढ़ता नहीं है। साहिल थोड़ी बहुत पढ़ाई कर रहा है, उसके अलावा कोई बुक भी नहीं खोल रहा है। When you can't give me basic names, और किसी को मेरे डांटने से प्रॉब्लम है तो कल से ट्यूशन बंद कर दो, मेरे को तुम्हारी गरज नहीं है, तुमको मेरी जरूरत है, ठीक है। किसी को मेरे से प्रॉब्लम है ना तो बोल दो अपने पेरेंट्स को, कंप्लेन कर दो कि सर पढ़ाते हैं, डांटते ज्यादा है, नहीं समझ में आता है, कल से बंद करो क्लास, मेरे को नहीं फर्क पड़ता है। मेरा पढ़ाने का तरीका यही है, मैं अगर पढ़ाऊंगा मैं तुमको डांटूंगा अगर तुम आंसर नहीं दोगे।
गधे की तरह बिहेव करो तुम सबके सब। इतनी बेसिक बेसिक चीजें तुम लोग को अल्कोहल का नाम याद दिलाना पड़ रहा है, फंक्शनल ग्रुप याद दिलाना पड़ रहा है, शर्म आ रही है। चार महीने में तुम लोगों का बोर्ड एग्जाम है। मैं गधा हूं, मैं पूरे पूरे फोल्डर नोट्स प्रिंट कर करके लिख लिख के लाके तुम लोगों को दे रहा हूं घर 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 जाके। कौन सा टीचर करता है इतना? और ये तुम लोगों को फाइनल वार्निंग है उन बच्चों को जो मेरे से आर्ग्यू करते कि सर मैंने तो ये बोला, मैंने तो वो बोला, तुमने आंसर करेक्ट दिया या नहीं मैं डिसाइड करूंगा, तुम डिसाइड नहीं करोगे। ये बात क्लियर है कि नहीं सब लोगों को? हाँ कि ना? Whether I am satisfied with your answer, that is my decision, not yours. You don't try to teach me कि सर मैंने तो सही आंसर दिया ना, तुमने सही आंसर दिया या नहीं मैं डिसाइड करूंगा, तुम डिसाइड नहीं करोगे। Am I very clear on that? बात खत्म। मुझे अगर सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं मिला तो मैं तुमको डांटूंगा, तुमको प्रॉब्लम है तो कल से क्लास अटेंड नहीं करने का, simple. And this goes for everybody, मैं किसी एक जन को नहीं बोल रहा, मैं सबको बोल रहा हूं। I will decide whether your answer is satisfactory और not. And for me it is very simple, जो मैंने पढ़ाया उतना ही बोलने का। ये ऐसा बोला था ना, ये A plus B give C plus D, बात खत्म, अपना दिमाग नहीं लगाने का। इसका मतलब कि बुक खोलो और पढ़ो और रिवाइज करो। यार आपके पेरेंट्स फीस भरते हैं, मेहनत करके पैसा कमाते हैं, फीस भरते हैं, और फिर मुझे फोन या मैसेज करके पूछते हैं कि सर मेरे बेटे पे ध्यान देना, उसको पढ़ाना। इसीलिए मैं आप लोगों के पीछे पड़ा हूं। मैं अपना ब्लड प्रेशर बढ़ा रहा हूं चिल्ला चिल्ला के, मुझे कुछ फायदा नहीं होने वाला, ना ही मुझे आप लोगों को चिल्लाने का कोई ऐसा मजा आता है। You take it the way you want to take it.
खैर coming back to this, so hot H I में मैक्सिमम मतलब यानी कि major, uh, more number of molecules, हम लोग टू एच आई के ज्यादा मॉलिक्यूल्स यूज करते हैं, दो, दो मॉलिक्यूल्स यूज करते हैं एच आई के, जिससे क्या होता है दो एल्काइल आयोडाइड्स यानी दो एल्काइल हेलाइड्स बनेंगे, दोनों एल्काइल ग्रुप्स हेलोजन के साथ जाएँगे और बीच में जो ऑक्सीजन बचा वो, वो दो, दो एच के साथ में जाके वाटर मॉलिक्यूल बना देगा, सिंपल। उसके बाद लास्ट, लास्ट वाला रिएक्शन बहुत ही आसान है, that is hydrolysis. Third वाला क्या था, H Y, that was hydrolysis. Now hydrolysis, when we talk about hydrolysis, what is it? Reaction with what? Hydrolysis का मतलब रिएक्शन विद, हाइड्रोलिसिस का मतलब रिएक्शन विद what? अच्छा है, मैं डांट ही रहा था वैसे भी दो मिनट पहले, कोई बात नहीं। अच्छा, डा-, डा-, डांट सुनी, डांट सुनी, डांट सुनी बरोबर, चलो गुड, कुछ असर हुआ। देखो यहाँ पे हाइड्रोलिसिस का मतलब जो तीसरा रिएक्शन अपन कर रहे हैं हाइड्रोलिसिस, हाइड्रोलिसिस का मतलब होता है एच ओ एच के साथ, यानी कि वाटर के साथ रिएक्शन। अपन ने बहुत जगह पे हाइड्रोलिसिस किया है एच टू ओ के साथ में रिएक्शन। अब याद रखना ether R O R plus H O H, again फंडा सेम रहेगा कि भाई सपोज मैं ये बॉन्ड को तोड़ू तो इसको ओ एच दूँगा, इसको एच दूँगा, तो क्या लगता है क्या प्रोडक्ट बन रहा है? आर ओ एच और यहाँ पे भी आर ओ एच, यानी कि क्या बन रहे हैं दो, जॉनथन ये दोनों क्या बने, आर ओ एच और आर ओ एच, ये दोनों आर ओ एच क्या है? हाँ, तो दो अलग-अलग टाइप के क्या बने, अल्कोहल। Now again इसमें एग्जांपल की अगर हम लोग बात करें तो पहला वाला हम करेंगे सिंपल ईथर के साथ, पहला वाला हम करेंगे सिंपल ईथर के साथ में, तो यहाँ पे तो बहुत आसान हो जाएगा simple ether. Suppose C two H five O C two H five plus H O H, hydrolysis. ठीक है, क्या होगा? सी ओ बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच ओ एच को जोड़ो, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बताओ? C two H five O H plus C two H five O H, simple. वो तुम लोग का वीडियो लैग हो रहा है, मतलब नेटवर्क का कुछ इशू है, रुक जाओ। ओके वेट, ओके अभी बेटर है, अभी आ रही है आवाज, अभी वापस आया? ओके, आ, ये बो-, ये आ गया जो मैंने लिखा था वो आ गया स्क्रीन पे, वो थोड़ा शायद लैग हुआ। हाँ ठीक है ना यार, दो चार सेकंड के लिए इंटरनेट फ्लक्चुएट होता है तो वो चला जाता है कहीं। ठीक है, फिर से लिख देता हूँ प्रोडक्ट्स, ध्यान से देखो। हमने क्या किया, सीओ बॉन्ड को ब्रेक किया और एक साइड पे एच, एक साइड पे OH। ऑब्वियसली मेरे पास एच ओ एच ही तो था, तो एच और OH ऐड किया दोनों साइड पे, एक एक साइड पे अपना। तो C two H five O H plus C two H five O H. Jonathan अब इसका नाम बता प्रोडक्ट का, एक ही वन शॉट में आंसर चाहिए, रॉन्ग नहीं होना चाहिए। प्रोडक्ट का नाम क्या है इसका, ये मॉलिक्यूल का नाम क्या है? इथाइल अल्कोहल, वेरी गुड, है ना, हाँ इथेनॉल, वेरी गुड। अभी गाली खाते हैं बच्चे तो सब बरोबर सब, सब आंसर देते हैं। हम्म। सिंपल ईथर के साथ में दोनों इथाइल अल्कोहल ही बने ऑब्वियसली। जब मिक्स ईथर बनेगा तो भी कोई टेंशन की बात तो नहीं है। क्यों नहीं है भाई? क्योंकि दोनों साइड पे क्या करना है, सिर्फ चुपचाप अल्कोहल बनाना है। जैसे हॉट एच आई में दोनों का आयोडाइड बनाया था, वैसे यहाँ पर दोनों का क्या बनाना है, ओम। यहाँ पर दो मोल क्या बनाना है, ये अलग ही लॉस्ट। हम्म, सी एच थ्री के आगे क्या, कॉकरोच, तो बोलना पूरा।
रिएजेंट वापस, क्या तुम लोगों को क्या बीमारी हुई है? तुम रिएक्टेंट ही वापस बताते हो प्रोडक्ट में, दिमाग ठिकाने है तुम लोगों का। सी एच, मैं क्या बोल रहा हूं, ये ओ, सी ओ बॉन्ड को तोड़ो, आजू बाजू एच ओ एच को जोड़ो। अंधे यहां देख के नहीं बता पा रहे हो क्या प्रोडक्ट है, बोलो जरा। देखो जॉनथन अभी भी कुछ अलग ही बोल रहा है, कुछ तो अलग ही ट्रैक पे चल रहा है वो। ये ओके ना Jonathan? You said C H three C five something, H five कहां से आया? एच फाइव किधर दिख रहा है तेरे को बेटा? ये, ये, ये क्या दिख रहा है तेरे को इसमें? एच फाइव किधर है बता? ये प्रोडक्ट है ना, फिर ये दूसरा प्रोडक्ट है ना, सी टू एच फाइव है ना। क्या बोलता है सोच के? नहीं, इसमें बाय प्रोडक्ट कुछ नहीं होगा, इसमें ये दोनों Alcohols बनेंगे। जॉनथन थोड़ा ध्यान दे के बोलना यार, क्या बोल रहा है यार। C H three O H, C two H five O H, simple. दो ऐसा मैंने लाइन बनाया बीच में, दोनों को अलग अलग लिखा है, फिर भी बीच में ऐसा घुसा रहा है बेटा, क्या कर रहा है? ध्यान नहीं है आज। <laughs> ऊपर का मत देख, जो रिएक्शन लिख रहे हो उसको देख बेटा। साहिल क्लियर है सब? Okay, methyl alcohol and ethyl alcohol, simple. ठीक है, एक रिएक्शन मैं ऐसा लिख देता हूं आपके लिए एक्स्ट्रा, आप खुद इसका ये देखो क्या बनने वाला है। चलो बताओ, इजी है, क्या बनेगा? हम्म, मतलब C H two C H three O H बोले तो correct, C two H five O H, हाँ हाँ हाँ। और दूसरा ये इंपॉर्टेंट है, ये मेन है।
Benzene ring with OH को क्या बोलते हैं? हमने तो चाइनीज में पढ़ा है ना इसको, क्या बोलते हैं बेंजीन रिंग विद OH को? इसी के ऊपर पूरे चैप्टर का नाम है, हम तो झक मार रहे हैं, पढ़ाई थोड़ी कर रहे हैं। क्या बोलते हैं इसको? Phenol, very good, phenol plus ethanol. Benzene ring with OH is called phenol. और क्या है? ऑब्वियसली तो फाइनली गया दिमाग में जॉनथन के, वेरी गुड, नाइस। तो ये हो गए हमारे Ethers के methods of preparation and reactions. Done, chapter is done, खत्म। ईथर के methods of preparation and reactions also. तो alcohols हमने कंप्लीट किया था, फिर Phenols पूरा कंप्लीट किया, एमओपीज और रिएक्शंस, और आज हमने कर दिए Ethers के एमओपीज और रिएक्शंस। नाउ एक लास्ट पार्ट है चैप्टर का जो कंप्लीटली थियोरेटिकल है, उसकी मैं आपको मार्किंग दे रहा हूँ टेक्स्ट बुक में से, वो सीधा सीधा लर्न करना है, ठीक है। जस्ट वेट वन सेक। ओके, सभी लोग अपनी स्टेट बोर्ड की टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 250, 250, 250, 250, पेज 250, 250 ओपन करो, चलो जल्दी जल्दी। किया सबने? ओके। आ, उसमें आपको मिलेगा केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Ethers, उसमें फर्स्ट वाला लेबोरेटरी टेस्ट फॉर ईथर, उसको स्टार मार्क करो, उसको मार्क करो वहाँ पे लेबोरेटरी टेस्ट फॉर ईथर, और बाजू में लिखो शॉर्ट नोट। बोर्ड्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट है वो, छोटी सी, शायद हो सकता है एक मार्क या दो मार्क के लिए आए। क्या है उसमें? Ethers are neutral in, uh, aqueous medium and do not react with acids, bases और कोल्ड एसिड्स और रिड्यूसिंग एजेंट्स और एक्टिव, uh, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स और एक्टिव मेटल्स। वो किसी के भी साथ रिएक्ट नहीं करते, ये उनका बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। बात समझ में आई है सबको? ओके। उसके बाद जो बी है उसको कैंसिल कर दो, उसके बाजू में छोटा सा क्रॉस कर दो। जो B reaction with alkyl group of ether है ना, पेरोक्साइड वाला, उसको छोटा सा क्रॉस कर दो, ठीक है।
ओके, उसके बाद आप देखेंगे हमने ऑलरेडी किया हुआ है हाइड्रोलिसिस, पीसीएल फाइव वाला नहीं है आपको, हॉट कॉन्सेंट्रेटेड एसिड वही है, एच एक्स, एच आई लिखवा है मैंने, आई की जगह पे, आयोडीन की जगह पे ब्रोमीन या क्लोरीन भी हो सकता है, यानी कि in general we can write as X. Next page पे एरोमेटिक दिया, वही वाई फाइव जो मेन रिएक्शन है हमारे, सल्फोनेशन, हेलोजिनेशन, एसाइलेशन, एल्काइलेशन, नाइट्रेशन, ये पाँच रिएक्शन जो आपको मैं बहुत बार करा चुका हूँ वही सेम रिपीट होने वाले, तो अगेन उसमें कोई बहुत ज्यादा ये नहीं है, बड़ी बात नहीं है। आ, जो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन आपको मिलेगा नेक्स्ट पेज पे 251 पे फ्रीडल क्राफ्ट, उसमें आप देखो एनिसोल मिला, एनिसोल के साथ रिएक्शन है, मैंने आपको ऑलरेडी लिखवाया अभी यहाँ पे एनिसोल, सबको मिला, बोलो हाँ कि ना, यस, ओके, तो एनिसोल के साथ है, उसको मार्क करके रखना, वो इंपॉर्टेंट। बाकी आपने यूजेस तो I think सब लोगों ने ऑलरेडी लिख के सबमिट कर दिए थे, यूजेस सबने लिख दिए थे, राइट? मैंने यूजेस लास्ट लेक्चर में ही बोले थे कि uses of alcohol, phenol, ether. हाँ, मेरे को स्क्रीनशॉट भेजना था, जॉनथन ने भेजा था, ध्रुव, अ, साहिल ने भेजा था। हाँ हाँ ओके, तो वो यूजेस एक बार गो थ्रू कर लेना बच्चों। बाकी I think so is done, अपना पूरा कंप्लीट। तो अल्कोहल, फिनॉल, ईथर अपना चैप्टर कंप्लीट हो गया। ओके, इसके बाद अब जो नेक्स्ट टॉपिक मैं चालू करने जा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बड़ा टॉपिक है वो, ठीक है, that is the block chemistry का बेसिक्स। ना पहले मैं आपको ब्लॉक केमिस्ट्री का थोड़ा बेसिक्स बताऊँगा और उसके बाद, उसके बाद क्योंकि ब्लॉक केमिस्ट्री इतना ज्यादा बड़ा है, उसको पार्ट, पार्ट बाय पार्ट अपन ग्रुप वाइज करने वाले, ठीक है, so that I will arrange वो सीक्वेंस जो है हम लोग वो थोड़ा सा चेंज करेंगे ताकि आपको वो ब्लॉक केमिस्ट्री ऐसा नहीं कि एक महीना पूरा वो चलता रहे। ये बहुत बड़ा चैप्टर है और सबसे ज्यादा वेटेज उसका है पी, पी ब्लॉक का, खास करके पी ब्लॉक चैप्टर आपको बहुत अच्छे से थरली करना है, बहुत बड़ा टॉपिक है, उसका वेटेज भी ज्यादा है, तो उसको अपन पार्ट्स में डिवाइड करके करेंगे और बीच-बीच में छोटे-छोटे टॉपिक्स कंप्लीट करते जाएँगे। जो थियोरेटिकल चैप्टर्स है, मेटलर्जी, बायोमोलिक्यूल्स, पॉलीमर्स, दो-दो मार्क के चैप्टर्स है बोर्ड्स के लिए, उनको पहले कंप्लीट कर लेंगे तो अपना मेजर चंक कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस का। ओके, तो आज के लिए मेहरबानी करो जरा खुद पे, मेरे पे नहीं, कि जितना ये अल्कोहल, फिनॉल, ईथर का पार्ट कंप्लीट किया है ना, वो पूरा इस चैप्टर से गो थ्रू करो टेक्स्ट बुक से। आज के लिए इतना ही होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा chapter alcohol, phenol, ether state board text book से स्टार्ट टू एंड पूरा एक बार रीड करो शांति से बैठ के, जितने भी डाउट्स है सबको मार्क करो और अगले लेक्चर में पहले मेरे से डाउट्स क्लैरिफाई करके लो। इतना करोगे सबके सब? हाँ ठीक है। और, अ, नेक्स्ट लेक्चर में अपन न्यू चैप्टर चालू करेंगे। ओके, चलो बाय बाय। हाँ जी बोलो।
पीडीएफ में अभी अभी बना के आपको भेज देता हूँ, अभी बना के आपको तुरंत भेजता हूँ व्हाट्सएप पे सबको। Bye bye, welcome, welcome, bye bye, welcome.